हाय एवरीवन, क्या हाल चाल आप सभी लोगों के। उम्मीद करता हूं आप सभी लोग सही होंगे। सो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं delhi police constable 2023 के डिटेल्ड syllabus के बारे में। जब से एसएससी ने मना किया है कि अब से दिल्ली पुलिस के एग्जाम खुद दिल्ली पुलिस ही कंडक्ट करवाएगी, तब से कहीं ना कहीं डाउट बना हुआ था कि आपका syllabus दिल्ली पुलिस चेंज करेगी या नहीं करेगी। बट अब कहीं ना कहीं कोशिश की जा रही है दिल्ली पुलिस की तरफ से कि एसएससी ही आपके एग्जाम को कंडक्ट करवाए, और अगर ऐसा हो जाता है तो आपके syllabus के अंदर कोई भी चेंज देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि एसएससी जो है वो syllabus में चेंज नहीं करेगी। लेकिन अगर खुद दिल्ली पुलिस भी आपके एग्जाम को कंडक्ट करवाती है तब भी आपको कोई चेंज देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि दिल्ली पुलिस के सामने बड़ा चैलेंज है एग्जाम को कंडक्ट करवाना, ना कि आपके syllabus या पैटर्न को चेंज करना। सो दिल्ली पुलिस पहले फोकस करेगी किसी तरह एग्जाम को कंडक्ट करवाया जाए, जो पैटर्न या syllabus है वो नेक्स्ट जो भर्ती आएगी उसके अंदर वो अपना एक पर्टिकुलर syllabus या पैटर्न रख सकती है। बट फिलहाल के लिए आपको जो चला आ रहा है वही syllabus आपको देखने को मिलेगा। लेकिन बहुत सारे बच्चे हैं जिनको syllabus अब भी नहीं पता है। सो आज की इस वीडियो में मैं आपको syllabus बताने वाला हूं डिटेल के अंदर कि आपके computer, general awareness, numerical ability, current affairs और रीजनिंग के अंदर से कहां से किस किस टॉपिक से सवाल आपसे पूछे जाते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे सबसे एक बार आपके एग्जाम के पैटर्न को। तो यहाँ पर आपसे 100 सवाल पूछे जाते हैं, 100 नंबर के होते हैं और आपको वन बाई फोर की नेगेटिव मार्किंग भी यहाँ पर देखने को मिलती है। मतलब कि एक सवाल एक नंबर का आपसे पूछा जाता है। अगर मैं बात करूं जनरल नॉलेज या करंट अफेयर्स की तो 50 सवाल आपसे पूछे जाते हैं। 50 सवाल, अब एक सवाल एक नंबर का है, 50 नंबर। रीजनिंग की बात करूं 25 सवाल पूछे जाते हैं 25 नंबर के। अगर बात करता हूं मैथ्स की तो 15 सवाल पूछे जाते हैं 15 नंबर के। और अगर कंप्यूटर की बात करूं तो 10 सवाल पूछे जाते हैं 10 नंबर के। टोटल 100 सवाल 100 नंबर और वन बाई फोर की आपको यहां पर देखने को मिलती है नेगेटिव मार्किंग। सो ये है अभी आपका जो है एग्जाम का पैटर्न। अब बात करते हैं syllabus के ऊपर। सबसे पहले हम यहाँ पर syllabus की बात करते हैं आपकी मैथ्स को लेकर या न्यूमेरिकल एबिलिटी को लेकर। तो न्यूमेरिकल एबिलिटी के अंदर आपसे number system, whole number, decimal and fraction, इसके बाद ratio and proportion, arithmetic operations, percentage, average, interest, profit loss, discount, mensuration, time and distance and time and work. कितने हो गए आपके पास? 3, 3, 6, 12, 1, 13। इन 13 टॉपिक्स के अंदर से आपका जो पेपर है वो पूछा जाता है। सो जो भी लोग मैथ्स की तैयारी कर रहे हैं अब उनको फालतू चीजें पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप जिस लेवल के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो उसी के अकॉर्डिंग आपको तैयारी करनी है। सो अगर आप तैयारी कर रहे हो दिल्ली पुलिस की तो सिर्फ और सिर्फ आपको ये जो 13 टॉपिक्स हैं इन्हीं की ही तैयारी आपको करके जानी है, आपसे इन्हीं में से ही जो सवाल है वो वहाँ पर आपसे पूछे जाएंगे। सो आप आपका जो syllabus है या आप जो तैयारी कर रहे हैं अभी, अगर आप ठीक कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आपको syllabus नहीं पता था और आप कुछ और एक्स्ट्रा कर रहे हैं सो उसको छोड़कर आप इन्हीं चीज़ों को बेटर करें, इन्हीं की बार बार प्रैक्टिस करें, क्योंकि एग्जाम इन्हीं में से ही आएगा। एक्स्ट्रा आप अगर पढ़ के जाएंगे उसका कोई भी फायदा आपको एग्जाम में देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। सो ये तो हो गया आपका मैथ्स का। अब इसके बाद अगर मैं बात करूं कंप्यूटर अवेयरनेस की, कंप्यूटर भी आपको पता है 10 नंबर का पूछा जाता है, तो कंप्यूटर के अंदर एम एस एक्सेल आपसे, ठीक है, एम एस एक्सेल का पूछा जाएगा। उसके बाद फंक्शन एंड फॉर्मूलाज आपके, किसके फंक्शन एंड फॉर्मूलाज आपके एम एस एक्सेल के अंदर ही कुछ आपके फंक्शंस होते हैं उनके बारे में पूछा जाएगा, ठीक है। आपके पास opening and closing of documents, जैसे क्लोज करना है तो एल्ट एफ फोर दबा के आप क्लोज करते हैं, सो उनके बारे में आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। वर्ड प्रोसेसिंग, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के बारे में पूछा जाएगा, कम्युनिकेशन से रिलेटेड आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। उसके बाद एलिमेंट ऑफ सेपरेट शीट, मतलब ये एक्सेल का है आपका, ठीक है, एक्सेल से आपसे पूछा जाएगा। एक्सेल के बहुत सारे सवाल पूछे जाते हैं, सो एम एस एक्सेल को आप अच्छे से तैयार करना, और मैं भी एक पीडीएफ डाल के आपको 1500 क्वेश्चन जो हैं पूरे कंप्यूटर के आपको कवर करवा दूंगा, ठीक है। उसके बाद chat, video conference, e banking से रिलेटेड सवाल, और उसके बाद W W W world wide web मतलब इंटरनेट से related, service on the internet हो गया। इसके अलावा एडिटिंग ऑफ सेल, ये भी आपका एक्सेल से पूछा जाएगा, ठीक है। और ये जो प्रेजेंटेशन फीचर है ये पावर पॉइंट का है आपका, ठीक है, पावर पॉइंट भी पूछा जाएगा। वेबसाइट ब्लॉग्स से आपसे सवाल पूछे जाएंगे, ईमेल से आपके सॉफ्टवेयर के बारे में, आपको सेंडिंग रिसीविंग ईमेल्स के बारे में पूछा जाता है, एम एस पावर पॉइंट के बारे में, सर्च इंजन के बारे में पूछा जाएगा, याहू, बिंग हो गया आपका, गूगल हो गया, एक ऑप्शन दे देगा इनमें से कौन सा सर्च इंजन नहीं है, इस तरह से सर्च इंजन के बारे में पूछेगा। और एच टी टी पी आपके जो सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स हो गए उनके बारे में भी आपसे पूछा जाता है। तो कंप्यूटर के अंदर ये सारे टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं, इनके एमसीक्यू आपको तैयार कर लेने हैं, इन्हीं से ही आपसे सवाल पूछे जाएंगे। यहाँ पर एम एस एक्सेल जो है, एम एस एक्सेल और एम एस ऑफिस, इनसे सबसे ज़्यादा सवाल आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है। तो M S Excel, M S Office, इनमें से सवाल ज़्यादा मिलते हैं। इसके बाद आपके इंटरनेट से रिलेटेड या सॉफ्टवेयर से रिलेटेड भी सवाल जो बच गए वो इनसे आपसे पूछे जाते हैं। तो आपको इनको अच्छे से तैयारी करवानी है। बाकी 1500 क्वेश्चंस आपको मैं भी तैयार करवा दूंगा, ठीक है। सो कंप्यूटर का syllabus यहाँ पर हो गया। इसके बाद अगर हम बात करते हैं जनरल अवेयरनेस में क्या कुछ पूछा जाता है, तो इन्वेंशंस जो भी आपके आविष्कार हुए हैं, फेमस प्लेसेस इन इंडिया, कौन से, अ, एलोरा की गुफाएं कहाँ हैं, अजंता की गुफाएं कहाँ हैं, इस तरह के सवाल हो गए। टेक्नोलॉजी आपके इंपॉर्टेंट डेज हो गए कि वीमेंस डे कब मनाया जाता है, चिल्ड्रंस डे कब मनाया जाता है, इंडियन पॉलिटी हो गई, उसके बाद अवार्ड्स एंड ऑनर्स हो गए, जनरल साइंस हो गई, स्पोर्ट्स हो गया, इंडियन इकोनॉमी हो गया, इंडियन ज्योग्राफी आपका हो गया, ठीक है। उसके अलावा बुक एंड ऑथर आपसे पूछा जाता है, जनरल नॉलेज हो गया, फिजिक्स हो गया, फेमस पर्सनैलिटी हो गया, इंडियन हिस्ट्री हो गया, वर्ल्ड ज्योग्राफी हो गया, वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशंस हो गया, इंडियन कल्चर हो गया, current affairs, biology and history. इनमें से आपसे जनरल अवेयरनेस जो है इनके सवाल आपसे पूछे जाते हैं। आप इनकी इन्हीं टॉपिक की आपको अपनी तैयारी करनी है। इनके भी अगर आप चाहते हैं कि अगर आपकी तैयारी एमसीक्यू से डायरेक्ट करवा दी जाए जिससे कि आपका टाइम बच जाए, तो आप मुझे कमेंट कर देना, मैं आपको दो से ढाई हज़ार की एमसीक्यू तीन क्लासेज के अंदर आपको या चार क्लासेज के अंदर मैराथन क्लास के अंदर एक एक घंटे क्लास में कंप्लीट करवा दूंगा। ये काम भी आपके लिए मैं कर दूंगा, लेकिन आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना कि जी सर हमें ये आप 2500 वाली सीरीज आप करवा देना, ठीक है। सो ये था जनरल अवेयरनेस का। इसके बाद करें रीजनिंग की। अब रीजनिंग के अंदर नंबर सीरीज होगी आपकी, ठीक है। उसके बाद आपकी ऑब्जर्वेशन रिलेटेड आपके जो सवाल होते हैं वो हो गए, विजुअल मेमोरी आपकी हो गई, ठीक है। उसके बाद रिलेशनशिप कॉन्सेप्ट आगे कि एक एक आपकी फिगर दी हुई है वो दूसरे से कैसे करती है, ठीक है। कोडिंग डिकोडिंग होगा, स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन हो गया आपका, कुछ शेर ऐसे हैं कुछ शेर बिल्ली हैं। नॉन वर्बल सीरीज हो गई आपकी, वर्बल एंड फिगर क्लासिफिकेशन। उसके बाद आपकी श्लोक्स हो गया, ठीक है, एनालॉजी होगी आपकी। और इसके बाद आपके सिमिलरिटीज एंड डिफरेंसेस, कौन सी फिगर सिमिलर है कौन सी डिफरेंट है, डिसीजन मेक, मेकिंग होगी, स्पेशल ओरिएंटेशन, स्पेशल ओरिएंटेशन किस तरह का होता है कि आपको फिगर दे दी और आपको बतानी है कौन सी ऐसी फिगर है जो यहाँ पर इसके जैसी ही क्या करती है, सेम आपकी ओरिएंटेशन मतलब इसकी जैसी है, ठीक है। उसके बाद डिस्क्रिमिनेशन का मतलब हो गया कि आपको कुछ अलग बतानी कौन सी फिगर अलग है। प्रॉब्लम सॉल्विंग हो गई, स्पेशल विजुअलाइजेशन हो गया कि आपकी एक फिगर में जैसे आपको बताया यहाँ पर एक गोला है, सो ये थर्ड वन वाली कौन सी ऐसी ही आपको पैटर्न को पकड़ते हुए चलना है वो वाली हो गई, ठीक है। एनालिसिस जजमेंट हो गया, अर्थमेटिक रीजनिंग होगी आपके जो आप चेंज करते हैं अर्थमेटिक साइंस वगैरह, ठीक है। सो रीजनिंग का ये कंप्लीट syllabus है, इन्हीं से आपसे पूछा जाएगा, इनसे बाहर आपसे नहीं पूछा जाएगा। सो अगर आपको चाहिए कि रीजनिंग का भी एमसीक्यू या मॉक टेस्ट आपको करवाऊं तो यहाँ पर आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं, 10 मॉक टेस्ट आपको यहाँ पर मैं करवा दूंगा। सो 25 इंटू में 10 आपको यहाँ पर टोटल ढाई ढाई सौ सवाल जो हैं मैं आपको करवा दूंगा। अगर आप चाहते हैं तो लेटेस्ट पैटर्न के ऊपर मेरे पास मॉक टेस्ट मैं अवेलेबल आपको करवा दूंगा, और अगर आपको करने हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना, ये भी आपके लिए मैं कर दूंगा, बट आप मुझे कमेंट में बता देना उसके बाद ही, ठीक है। चलिए इसके बाद बात करते हैं करंट अफेयर्स को लेकर। करंट अफेयर्स में नेशनल और इंटरनेशनल की करंट अफेयर्स पूछी जाती है, लेकिन लास्ट सिक्स मंथ्स की ही आपसे पूछी जाती है, इससे ज़्यादा आपसे नहीं पूछी जाएगी। So last six to eight month की आप मान सकते हैं ये आपको करनी है। सो अगर करंट अफेयर्स करनी है तो सिंगल क्लास के अंदर, सिंगल क्लास के अंदर आप मुझे बता सकते हैं पर्टिकुलर एट मंथ की आपको या टेन मंथ की आपको पूरी करंट अफेयर एक क्लास के अंदर मेन मेन आपको मैं करवा दूंगा, आपकी अभी से ही कंप्लीट हो जाएगी। ये काम भी आपके लिए मैं कर दूंगा, बस आप मुझे एक बार बता देना अगर आपको ज़रूरत है तो, ठीक है। सो ये आपका कंप्लीट syllabus था। जो बच्चे पूछ रहे थे सर syllabus बता दो, syllabus बता दो, होप सो आपको syllabus पता हो गया होगा। बस अब आपको तैयारी करनी है, syllabus को फॉलो करो, पर्टिकुलर अपने एक नोट्स तैयार करो, अपने माइंड सेट करो और इसी syllabus के अकॉर्डिंग अपनी तैयारी में लग जाओ। सिलेक्शन आपको डेफिनेटली मिलेगा। और अगर आपको पर्टिकुलर जो मैंने बताई है क्लासेज चाहिए तो आप मुझे डीएम कर देना कमेंट बॉक्स के अंदर, मैं डेफिनेटली आपके लिए क्लासेज लेकर आ जाऊंगा, ठीक है। सो फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, नमस्कार। और अगर आपका कोई और डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना। Instagram Fun Learn by Anuj के ऊपर भी आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, वहां भी मैं आपको जवाब देता रहता हूं। सो मिलेंगे अगली वीडियो में, thank you so much, नमस्कार।